नमस्कार दोस्तों, tricky guru amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा 16 अगस्त को प्रस्तावित है। ऐसे समय में आपको उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए जीएस के प्रश्नों के अलावा अन्य राज्यों के लोक सेवा आयोग द्वारा पूछे गए प्रश्नों का अवलोकन भी कर लेना चाहिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परिपाटी प्रश्नों को रिपीट करने की रही है। तो इसी क्रम में हम आज आपके सामने लेकर आए हैं इतिहास के अंतर्गत वैदिक सभ्यता। तो आइए देखते हैं कुछ प्रश्नों को। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो सोम का पान करते थे सुर यानी कि देवता, और असुर पान करते थे सुरा का। तो इसके लिए हमारा आंसर होगा सी, नवा मंडल। तो नौ को हम लोग इंग्लिश में नाइन कहते हैं और नाइन को हम लोग वाइन समझ सकते हैं। नाइन का कोड है वाइन। तो वाइन और सोम एक दूसरे से आप रिलेट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा चतुष्टय वेदोत्तर काल में प्रचलित हुई? चतुष्टय वेदोत्तर काल में कौन सी प्रथा प्रचलित हुई? तो हमारा आंसर है सी, ये चार आश्रम है, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। ये चारों आश्रम उस समय प्राचीन काल में 100 वर्ष की उम्र व्यक्ति की मानी जाती थी और प्रत्येक आश्रम 25-25 वर्ष की आयु तक संपन्न होते थे। अब इसमें हमें कूट मिलाना है। देखिए, ये वैदिक नदियों के पुराने नाम है और ये आधुनिक नाम है। तो कुभा है काबुल से संबंधित, पुरुषणी है रावी से संबंधित, और सदानीरा है गंडक से संबंधित, और सुतुद्री है सतलज। तो स त सुतुद्री और इसमें स त लिखा है तो सतलज समझिएगा। यानी कि ए का हो गया दो और बी का हो गया तीन। दो ही से ज़्यादातर में आंसर मिल जाता है, यानी कि दो तीन क्रमशः किस में है? तो दो तीन क्रमशः विकल्प बी में है। तो इतने ही से आंसर मिल गया। तो अगला प्रश्न देखिए, वैदिक नदी अस्किनी, अस्किनी की पहचान निम्नांकित नदियों में से किस एक के साथ की जाती है? तो अस्किनी की पहचान की जाती है चेनाब के रूप में। तो याद रखने के लिए ट्रिक है, ज़्यादातर आपको पता होगा अगर आप मेरे वीडियो देखते होंगे तो ज़्यादातर हम लोग दो अक्षरों से कोड बनाते हैं। तो अस्किनी, तो नाम सुनने से ऐसा लग रहा है आशिक, तो आशिक को कहीं क्या नहीं मिलता है दो अक्षर से? तो चैन, चैन नहीं मिलता है। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? तो ये है कुभा और क्रुमु। कुभा जो कि काबुल में है। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी, यानी कि वैदिक साहित्य में सबसे अधिक किस नदी का वर्णन किया गया है? तो जिस नदी का सबसे अधिक वर्णन किया गया है हम मान सकते हैं कि वही उसी नदी का सबसे अधिक महत्व था। तो Vaidik kal में सबसे अधिक महत्व था सिंधु नदी का, क्योंकि इसी का वर्णन सबसे ज़्यादा बार मिलता है। फिर से हमें कूट मिलाना है।
तो ऋग्वेद में क्या था? तो ऋग्वेद में स्त्रोत और प्रार्थनाएं थी। खासतौर से आप प्रार्थनाएं पर ध्यान दीजिएगा, यानी कि देवताओं की स्तुतियां थी, प्रार्थनाएं थी। यजुर, यज का मतलब ही होता है यज्ञ, यानी कि ये था इसमें स्त्रोत और कर्मकांड। सामवेद, तो आप रट लीजिएगा, शाम के समय क्या किया जाता है? तो गाना गाया जाता है, संगीतमय, संगीत को जोड़ दीजिएगा हमेशा शाम के समय, तो आपको हमेशा याद रहेगा। अथर्ववेद में तंत्र मंत्र भी था और औषधियों के बारे में भी था। खैर, तो हमें कूट क्या मिलता है? पहल ए का हो गया चार और बी का हो गया दो और सी का हो गया एक और डी का हो गया तीन, यानी चार दो एक तीन क्रमशः किसमें है? तो चार दो एक तीन विकल्प ए में ही है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है ए। अगला प्रश्न फिर से हमें कूट मिलाना, वही प्रश्न थोड़ा सा बस घुमा के दिया हुआ है। अथर्ववेद में क्या था? तो मैंने बताया था अथर्ववेद में जादू टोना के साथ साथ औषधियाँ भी थी। याद करने का ट्रिक ये है कि अर्थ, अथर्ववेद को आप अर्थ समझिए, अर्थ मतलब पृथ्वी, तो पृथ्वी पर भी, पृथ्वी पर ही औषधियाँ पनपती हैं, जन्म लेती हैं, विकसित होती हैं। अर्थ पे ही औषधियाँ विकसित होती हैं और अर्थ मतलब पृथ्वी पर ही जादू टोना भी आप याद रखिएगा होता है। ऋग्वेद में क्या थी? ईश्वर की महिमा बताई गई है। यजुर, यजुर मैंने बताया था, यज्ञ का मतलब यज्ञ होता है, यानी बलिदान, बलिदान का मतलब यज्ञ। और सामवेद मैंने बताया था शाम के समय संगीत गाया जाता है, तो संगीत, यानी कि ए का हो गया, ए का यहाँ पर हो गया तीन और बी का हो गया एक और सी का हुआ है दो और डी का हुआ है चार, यानी तीन एक दो चार, तीन एक दो चार किस में है? तो विकल्प ए में है। वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः पाया जाता है। तो पुरुष सूक्त कहाँ पाया जाता है? तो ऋग्वेद में पाया जाता है। ऋग्वेद में कितने मंडल है? तो दस मंडल में है, दस मंडल है, दसवें मंडल में पुरुष सूक्त पाया जाता है। सबसे पुराना वेद कौन सा है? बहुत ही पुराना प्रश्न, सब लोग इससे परिचित होंगे। सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद और सबसे बाद का वेद है अथर्ववेद। उपनिषद काल के राजा अश्वती, अश्वपति शासक थे, यानी कहाँ के शासक थे? अश्वपति। तो अश्वपति शासक थे कैकेय के। याद रखिए, अश्व मतलब घोड़ा, केके को आप केक याद रख लीजिएगा। सोचिएगा केक पर कोई घोड़ा खड़ा हो जाए तो आपको याद रहेगा केक पर घोड़ा खड़ा हो जाए या केक को घोड़ा खा जाए। उपनिषदों का मुख्य विषय क्या है? तो आप याद रखिए उपनिषदों का मुख्य विषय धर्म, विधि, सामाजिक व्यवस्था नहीं होकर बल्कि दर्शन है। उपनिषद दर्शन से संबंधित है। कंफ्यूजन वाला प्रश्न था। भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जो ही आ जाए लौह धातु तो अतरंजी खेड़ा को आप टिक कर दीजिए। सैकड़ों बार परीक्षा में पूछा जाने वाला ये प्रश्न है। उपनिषद पुस्तकें हैं तो याद रखिएगा धर्म पर, धर्म की पुस्तकें नहीं है उपनिषद, उपनिषद पुस्तकें हैं दर्शन की। ये प्रश्न फिर रिपीट हो रहा है अलग अंदाज में, अलग विकल्प के साथ।
निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम क्या है? यानी कौन सा साहित्य क्रम सही है? तो वैदिक संहिताएं हैं, उसके बाद ब्राह्मण, उसके बाद अरण्यक जो कि वन में लिखेगा, उसके बाद उपनिषद सबसे अंत में, इसे वेदांत भी कहते हैं, यानी वेदों का अंत भी कहते हैं। आंसर हो गया ए। अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद, यानी कि नचिकेता और यमराज का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? तो कठोपनिषद में प्राप्त होता है। आप याद करने के लिए सोचिएगा यमराज और नचिकेता किस पर खड़े हैं, तो सोचिएगा कोई नाव है काठ का, यानी काठ मतलब लकड़ी का कोई नाव है, उसी पे दोनों लोग खड़े हैं। इसमें यमराज ने बताया है कि जो आत्मा होती है न तो जन्म लेती है और न ही मर सकती है, ऐसा कुछ बताया गया है। इस प्रकार हमारा आंसर हो जाता है सी। निम्नलिखित में से किस एक वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है? तो हमारा आंसर हो जाता है डी, उपनिषद में। उपनिषद में मोक्ष की चर्चा की गई है। निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? यानी ऋग्वेद की ही ज्यादातर ऋचाएं उसमें हैं, यानी ऋग्वेद पर आधारित कौन सा है? तो ऋग्वेद के बाद आप याद रखिएगा सामवेद। या रटने के लिए ऋग का मतलब सोचिएगा ऋषि मुनि शाम के समय साधना करते हैं, ऋग मतलब ऋषि मुनि शाम के समय साधना करते हैं। आंसर हो गया बी। प्राचीन भारत में निशाका से जाने जाते थे, निशाका या निष्क जाना जाता किस लिए? स्वर्ण आभूषण के लिए, जो कि गले का हार था। याद रखें निष्क क्या था? तो गले का हार था। निस मतलब निक, नेकलेस, नेक मतलब गले का हार था। बोगजकोई महत्वपूर्ण है क्योंकि, आप विकल्प पढ़ सकते हैं, तो बोगजकोई ईरान से संबंधित है, तो विकल्पी आंसर है यहाँ से प्राप्त अभिलेख वैदिक देवताओं और देवियों का नामोल्लेख करते हैं। इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य, इन देवताओं का यहाँ पर उल्लेख देखने को मिलता है। निम्नलिखित वैदिक देवताओं में किसे उनका पुरोहित माना जाता था? तो पुरोहित माना जाता था बृहस्पति को। आंसर हो गया बी। ऋग्वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग एक आभूषण के लिए होता था। याद रखिएगा किस चीज के आभूषण के लिए मैंने बताया था निष्क, दो अक्षर से निकालेंगे तो नी क, अगर कहेंगे तो निक मतलब नेकलेस, तो गले का हार था। कभी कभी प्रश्न पूछता पूछ देता है कि कहाँ का हार था, गले का, बाजूबंद या पैर का, तो आप गले का हार याद रखिएगा। तो इसे बाद में लेकिन ये सिक्के के रूप में इसका प्रयोग होने लगा, तो ये भी आप जाने जान लें। निम्नलिखित में से कौन सी वह ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की? वेद मंत्रों की रचना किन्होंने किया था? तो वो किया था लोपामुद्रा ने। तो ये ऋषि अगस्त की पत्नी थी। भारतीय संस्कृति के अंतर्गत ऋत, ऋत का अर्थ है प्राकृतिक नियम।
श्रीमद् भगवद गीता मौलिक रूप से किस भाषा में लिखी गई? तो भगवत गीता है, महाभारत का ही एक भाग है, इसलिए संस्कृत में, महाभारत भी और भगवत गीता भी संस्कृत भाषा में है। पुराणों की संख्या सबको पता होगा, पुराणों की संख्या सोलह नहीं, कुछ लोग सोलह पर कंफ्यूज जाते हैं, सोलह नहीं बल्कि अठारह है। अगला प्रश्न है, भारत मूल, महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती है? तो महाभारत का पुराना नाम है जय संहिता। आंसर हो गया डी। सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मनवंतर और वंशानुचरित किसके संकेतक है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प बी, पुराणों के। गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलते हैं? यानी गायत्री मंत्र का उल्लेख कहाँ है? तो ऋग्वेद के तीसरे मंडल में। तीन को आप थ्री कहते हैं इंग्लिश में, तो थ्री को आप ट्री समझ सकते हैं। तो सोचिएगा ट्री, ट्री से उत्पन्न हुआ है गायत्री मंत्र, तो आपको याद रहेगा तीसरे मंडल में है और इसे लिखा था विश्वामित्र ने। अगला प्रश्न, गायत्री मंत्र की रचना किसने की? तो हमारा आंसर आ जाता है विकल्प बी, विश्वामित्र ने गायत्री मंत्र की रचना की है, जो कि ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है। 800 से 600 ईस्वी ईसा पूर्व का काल किस युग से जोड़ा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ए, ब्राह्मण युग से। Vaidik kal में किस जानवर को अघन्या कहा जाता था? तो आप सबको पता होगा, न बध, अघन्या का मतलब न बध किए जाने योग्य। तो हमारा आंसर हो जाएगा सी, यानी सी यानी अघन्या। अघन्या कौन थी? तो गाय। अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? तो अवेस्ता संबंधित है ईरान से। बोगजकोई अभिलेख यहाँ से प्राप्त हुआ है। इंद्र मित्र वरुणना सत्य का यहाँ पे उल्लेख मिलता है। वैदिक कर्मकांड में होता, होता का संबंध है किससे? तो ऋग्वेद से। होता कौन थे? तो ये ऋग्वेद के पुरोहित थे। तमसो मा ज्योतिर्गमय का कथन मूलतः है, कहाँ पर है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ए, उपनिषदों का ये कथन है। किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उद्धृत हुई? अछूत की अवधारणा किस काल से स्पष्ट उद्धृत हुई? तो हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प डी, धर्मशास्त्र के समय से। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से ले गए? तो ये भी प्रश्न सैकड़ों बार पूछा जा चुका है। तो यहाँ पर आप ए को अगर टिक कर देंगे तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि मुंडकोपनिषद है, ये मंडूक लिखा है। मंडूक यानी कि मेढक, तो मेढक शब्द नहीं है, मंडूक लिखा है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प डी, इनमें से कोई नहीं, बल्कि सत्यकाम जाबाल की कथा जो अनब्याही माँ होने के लांछन को चुनौती देती है, उल्लिखित है किसमें? तो यह हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प सी, छांदोग्य उपनिषद में। अनब्याही माँ वाला प्रश्न आएगा, सत्यकाम जाबाल की कथा का प्रश्न आएगा, तो आपको टिक करना है विकल्प सी को, छांदोग्य उपनिषद को। भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते, ये प्रश्न का जवाब यहाँ पर सही मिल जाता है हमें। सत्यमेव जयते लिया गया किस उपनिषद से? तो मुंडक उपनिषद से। मुंडक, मुंडक मतलब आप ये रट लीजिए आपके मुंडी से निकला है। सत्यमेव जयते कहाँ से निकला? आपके मुंडी से निकला है, यानी आपके सिर से निकला है। यानी मुंडको उपनिषद कहिए या मुंडक उपनिषद कहिए, एक ही बात है।
सतमे जो सप्त जयते शब्द कहाँ से लेके, देखिए यहाँ पे क्लियर हो जाए, यहाँ पे मुंडक लिखा हुआ है, तो विकल्प में मुंडक भी हो सकता है और मुंडको भी हो सकता है, मांडुक के नहीं हो सकता है। हिंदू पौराणिक कथा के अनुसार समुद्र मंथन हेतु किस सर्प ने रस्सी के रूप में स्वयं को प्रस्तुत किया? तो आप कालिया नाग पे तो श्री कृष्ण भगवान ने डांस किया था, इसको नहीं टिक करना है, वासुकी को टिक करना है। आंसर हो जाएगा बी। ऋग्वेद में सर्व सर्वाधिक संख्या में मंत्र संबंधित है किस देवता के? तो ऋग्वेद में सबसे अधिक मंत्र किस देवता से संबंधित है? तो वो तो इंद्र से, इंद्र के बारे में लिखा गया सबसे अधिक मंत्र, 250 श्लोक लिखे गए हैं। इससे पता चलता है कि इंद्र सबसे चर्चित देवता थे, क्योंकि ये युद्ध के देवता थे और ऋग्वेदिकार युद्ध पर जाने से पहले इंद्र की ही पूजा करते थे। लेकिन इंद्र विकल्प में नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर टिक कर देंगे अग्नि को, क्योंकि अग्नि के संबंध में 200 श्लोक मिलते हैं दूसरे नंबर पे, इसलिए हमारा आंसर यहाँ पर ए हो जाता है। निम्नलिखित में से पूर्व वैदिक आर्यों का सर्व सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन था? तो सर्वाधिक लोकप्रिय देवता इंद्र थे, क्योंकि इस इन्हीं के बारे में सबसे ज़्यादा श्लोक 250 श्लोक मिलते हैं और यही कारण है कि इंद्र को हम सबसे प्रसिद्ध देवता इस काल का मानते हैं। आयुर्वेद अथवा जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है। तो आयुर्वेद के बारे में, जीवन के विज्ञान के बारे में पूछे तो यजुर्वेद को टिक नहीं करना है। आयुर्वेद कहाँ है, यानी कि दवा इलाज कहाँ है, तो पृथ्वी पर है, अर्थ पे है, तो आपको अथर्ववेद को टिक करना है। जड़ी बूटी आ जाए तो अथर्ववेद को टिक करना है, जादू टोना आ जाए तो अथर्ववेद को टिक करना है। ऋग्वैदिक धर्म था, तो ऋग्वैदिक धर्म था बहुदेववादी, यानी बहुत प्रकार के देवताओं को यहाँ पर माना जाता था। आकाश के देवता, अंतरिक्ष के देवता, पृथ्वी के देवता, कई विभाजन थे। सर्वाधिक ऋग्वैदिक सूक्त यानी श्लोक समर्पित है किस देवता को? तो इंद्र को समर्पित है, जैसा हमने पीछे बताया था 250 श्लोक हैं इनके बारे में, जो कि दर्शाता है कि इंद्र सबसे प्रिय देवता थे इनके, खासतौर से ऋग्वैदिक आर्यों के, जबकि उत्तर वैदिक आर्य में प्रजापति प्रमुख देवता हो गए। उत्तर Vaidik kal में निम्नलिखित में से किनको आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था, यानी कि विरोधी समझा जाता था? तो हमारा आंसर हो जाएगा ए, अंग और मगध। गोत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था कहाँ पर? तो गोत्र शब्द का सबसे पहले प्रयोग हुआ है विकल्प बी, ऋग्वेद में। आपको ये रटना है, गोत्र जो ही आए तो आपको टिक करना है ऋग्वेद को। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखता था, तो ऋग्वैदिक जो आर्य थे वो मूर्ति पूजा नहीं करते थे, प्रकृति की पूजा करते थे, लेकिन भक्ति वाली बात नहीं थी अभी। तो प्रकृति पूजा और यज्ञ बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं इनके लिए, यानी आंसर हो गया सी। चौदहवीं सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन प्राप्त हुआ है, तो किन देवताओं का वर्णन प्राप्त हुआ है? तो इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य। तो वो किससे संबंधित है? तो बोगज कोई से, जो कि ईरान का है।
निम्नलिखित में से किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा है? आदि देश का मतलब प्रारंभिक देश के बारे में लिखा है, यानी कि इनका निवास स्थान कहाँ था। तो आर्यों का निवास स्थान के बारे में बताया है बाल, बाल गंगाधर तिलक ने। इन्होंने बताया कि आर्यों का निवास स्थान उत्तरी ध्रुव है, उत्तरी ध्रुव प्रदेश से ही आर्य आए थे, इन्होंने ऐसा बताया, लेकिन इसको इतिहासकार नहीं मानते हैं। इस प्रकार हमारा आंसर हो जाता है डी। जिस ग्रंथ में पुरुष मेघ का उल्लेख हुआ है वह है, तो पुरुष मेघ का जो उल्लेख हुआ वो है किसमें? तो हमारा आंसर हो जाता है सी, शतपथ ब्राह्मण में। ऋग्वेद काल में जनता निम्न में से मुख्यतः किसमें विश्वास करती थी? तो ऋग्वैदिक काल में जनता बलि और कर्मकांड में विश्वास करती थी। शतपथ ब्राह्मण में उल्लिखित राजा विदेध माधव से संबंधित ऋषि थे। तो विदेध माधव संबंधित थे किससे? तो ऋषि गौतम राहुगढ़ से। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, यज्ञ, यज का मतलब ही होता है यज, ज का मतलब ज्ञ, आप पढ़िए इसे तो यज्ञ, यज्ञ से संबंधित वेद कौन सा है? तो यजुर्वेद। आंसर हो गया डी। ऋग्वेद में कितनी ऋचाएं हैं? तो ऋग्वेद में एक हजार अट्ठाईस ऋचाएं हैं। ऋग्वेद है तो ये स्त्रोतों का संकलन है, कोट मिलाना है। तो ऋग्वेद एतरे से, सामवेद पंचवीस से, आप यहाँ पे नंबरिंग भी कर सकते हैं तीन <coughs> चार, और अथर्ववेद है। अर्थ पे क्या पाए जाते हैं? तो अर्थ पे गाय पाए जाते हैं, तो आप इसको रट सकते हैं एक से। यजुर्वेद संबंधित है शतपथ ब्राह्मण से, यानी दो हो जाएगा, यानी तीन चार एक दो। <coughs> तीन चार एक दो किसमें है? तो विकल्प सी में तीन चार एक दो, आंसर हो गया सी। <coughs> निम्नलिखित चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? तो आप सबको पता होगा अथर्ववेद। जादुई माया और वशीकरण कहाँ है? अर्थ यानी पृथ्वी पर ही है। क्लासिकीय संस्कृति में आर्य शब्द का अर्थ है, तो आर्य शब्द का अर्थ है एक उत्तम व्यक्ति, यानी आंसर हो गया डी, एक उत्तम व्यक्ति, एक श्रेष्ठ व्यक्ति, एक नीतिवान व्यक्ति, यानी अच्छे अर्थ में। आर्य शब्द इंगित करता है विकल्प डी को, श्रेष्ठ वंश को। फिर हमें कूट मिलाना है, थोड़ा बहुत घुमा के दिया है। ऋग्वेद संबंधित है तो प्रार्थना इसमें जरूर रहेगा, प्रार्थनाएं, स्त्रोत और प्रार्थनाएं। यजुर मैंने बताया था वेद से संबंधित है, बलि से संबंधित है यज्ञ में, तो ये हो जाएगा स्त्रोत एवं कर्मकांड। सामवेद, साम को क्या किया जाता है? तो गाना गाया जाता है, यानी संगीत से संबंधित। अथर्ववेद तंत्र मंत्र से, यानी हमारा आंसर हो जाएगा ए का चार, बी का दो, सी का एक और डी का तीन, यानी चार दो एक तीन।
चार दो एक तीन किसमें है? तो विकल्प ए में है। भारतीय संस्कृति के अंतर्गत रीत का अर्थ है, प्रश्न रिपीट हो रहा है, रीत का अर्थ है प्राकृतिक नियम से। अब इसमें बताना है कूट सही कौन सा है। इंद्र, देखिए लिखा हुआ है वैदिक देवता इंद्र के विषय में कौन सा कथन सही है? तो इंद्र झंझावत के देवता थे ही, पापियों को दंड देते थे, नहीं देते थे, नैतिक के संरक्षक भी नहीं थे, वर्षा के देवता थे, यानी एक और चार सही है। यानी कि इंद्र जो है झंझावत के देवता थे, वर्षा कराते थे। चौदहवीं सदी में ईसा पूर्व में एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन है, ये प्रश्न रिपीट करा है, बोगजकोई है, विकल्प बी हमारा आंसर है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।